Hey guys, welcome back to the channel. Channel पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, राजस्थान की तरफ से बत्तीस हजार टीचर की वैकेंसी आई है, बहुत बड़ी वैकेंसी है। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल बताने वाली हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं primary and upper primary teacher recruitment है ये 2021 और 2022 के लिए। यहाँ पर हम देखेंगे कि क्या-क्या इंफॉर्मेशन है। तो यहाँ पर अगर हम क्लिक करेंगे तो दो यहाँ पर है, टीचर LEVEL1 के लिए और टीचर LEVEL 2 के लिए। जैसे हम ओपन करते हैं तो इस तरीके से आपके पास कंप्लीट इन्फॉर्मेशन खुल जाएगी। अगर आपको जनरल एजुकेशन या डिस्ट्रिक्ट वाइज या कैटेगरी वाइज पोस्ट डिटेल देखनी है तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। इसी तरीके से आपको डिटेल एडवर्टाइजमेंट यहाँ पर मिल जाएगी और शॉर्ट एडवर्टाइजमेंट। तो हम यहाँ पर शॉर्ट एडवर्टाइजमेंट में कंप्लीट डिटेल देख लेते हैं कि क्या-क्या है। तो ये देख सकते हैं आप, कार्यालय निदेशक प्रारंभिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर, ये 31 दिसंबर का नोटिस है जो कल रात को आया था। तो इसमें प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक विद्यालय अध्यापक के लिए है, LEVEL1 और LEVEL 2 के पदों पर सीधी भर्ती के लिए ये विज्ञप्ति है। इससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं या अभी तक भी आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको ना सिर्फ टीचिंग वैकेंसी बाकी हर वैकेंसी के बारे में हम आपको अपडेट देने की कोशिश करते हैं। तो जैसे ही कोई भी वैकेंसी आती है उसकी अपडेट आपको इस चैनल पर मिल जाती है। तो प्रारंभिक शिक्षा विभाग अंतर्गत राजस्थान पंचायती राज नियम 1996 के प्रावधानों के अनुसार राजस्थान प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालय या अध्यापक सीधी भर्ती है 2021-22 के लिए। इसके अंतर्गत गैर अनुसूचित क्षेत्र और अनुसूचित क्षेत्र में प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालय अध्यापक LEVEL1 और LEVEL 2 दोनों के लिए है। आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कि फर्स्ट जो है ये आप देख सकते हैं विज्ञापन संख्या और यहाँ पर दिनांक 31 दिसंबर की है। तो गैर अनुसूचित क्षेत्र के लिए अगर मैं बात करूं LEVEL1 के लिए तो 11,500 सामान्य शिक्षा शिक्षक चाहिए और विशेष शिक्षा के लिए जो चाहिए वो 400 चाहिए, तो टोटल 11,940 वैकेंसी है। इसी तरीके से अनुसूचित क्षेत्र में जो है आपकी सामान्य शिक्षा के लिए 3500 और विशेष के लिए 60, टोटल 3560 वैकेंसी है। और एक गैर अनुसूचित क्षेत्र में अगर मैं LEVEL 2 की बात करूं तो 13,420 जो है सामान्य शिक्षा और विशेष शिक्षा के लिए 445, तो टोटल 13,865 वैकेंसी है। अनुसूचित क्षेत्र में और 2580 सामान्य शिक्षा के लिए, विशेष शिक्षा में 55, तो छत्तीस, छब्बीस सौ पैंतीस ये टोटल वैकेंसी है। तो टोटल 32,000 वैकेंसी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें कि सामान्य शिक्षा के लिए 31,000 है, विशेष शिक्षा के लिए 1,000 है और अलग-अलग यहाँ पर जो है वो डिटेल दी हुई है। अगर हम यहाँ पर देखेंगे जैसे कैटेगरीज और पोस्ट वाइज डिटेल है तो वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि महिलाओं के लिए कितनी आरक्षित है और स्पोर्ट्स कोटा के लिए, भूतपूर्व सैनिक के लिए, तो आप यहाँ पर कंप्लीट डिटेल जो है इंफॉर्मेशन आप यहाँ पर देख सकेंगे।
ठीक है, तो इसके बाद हम बात करें तो आपको कैसे ऑनलाइन करना है आवेदन। ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों 10 जनवरी को और 9 फरवरी तक आप जो है वो ऑनलाइन आवेदन जो है वो कर सकते हैं। रात्रि के 12 बजे तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। 9 फरवरी आपकी LAST DATE रहेगी और 10 जनवरी से आपका जो है स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद आपका लिंक जो है डीएक्टिवेट हो जाएगा, तो आपका जैसे 10 को लिंक एक्टिवेट होगा वहां पर आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कैसे करना है, कौन सी वेबसाइट पर जाना है, तो आप recruitment dot Rajasthan dot G O V dot in website पर जा सकते हैं या फिर एस एस ओ I D के माध्यम से भी आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसकी पूरी डिटेल जो जिलेवार पद है वो सारी education dot Rajasthan dot G O V dot in जो मैंने आपको दिखाया वहां पर कंप्लीट इंफॉर्मेशन आप देख सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन हेतु जो इच्छुक अभ्यर्थी होंगे वो संबंधित पद अपना देख सकते हैं, जो मैंने अभी आपको दिखाया उसी तरीके से। पहले आप अपनी पात्रता सुनिश्चित कर लें, उसके बाद ही आप अप्लाई करें। और क्या अयोग्यता चाहिए, क्या पात्रता चाहिए, ये आप ऑनलाइन ही आपको जो है फॉर्म भरना होगा। इसके लिए कोई आपको अलग-अलग से फॉर्म नहीं भरना होगा। योग्यता और पात्रता के लिए एक से अधिक कोई फॉर्म ना भरे और ऑफलाइन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। राज्य के अभ्यर्थियों के लिए आरक्षित वर्ग के अनुसार जो आरक्षण और अधिकतम आयु छूट है वो आरक्षण के अकॉर्डिंग आपको मिलेगी। गैर अनुसूचित क्षेत्र के विज्ञप्ति पदों के विरुद्ध अनुसूचित क्षेत्र सहित संपूर्ण राजस्थान और राजस्थान के बाहर के निवासी भी इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो आप ऑल ओवर इंडिया से आप यहाँ पर अप्लाई जो है वो कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन सबमिट करने के पश्चात कोई भी एडिटिंग नहीं हो सकती है, तो आप जो भी इंफॉर्मेशन फिल कर रहे हैं वो बिल्कुल करेक्ट करें, ध्यान देकर फिल करें कि कैसे कैसे आप डिटेल्स फिल कर रहे हैं। उसके बाद में कोई भी एडिटिंग नहीं होगी, ना ही कोई रिक्वेस्ट ली जाएगी, ना ही कोई लेटर लिया जाएगा अगर आप कोई भी गलत सूचना या पूर्ण आवेदन करते हैं तो। अभ्यर्थी को ऑनलाइन आवेदन करने से पहले ही देख लेना आपका ई मित्र, जन सुविधा केंद्र, स्वयं या आवेदन पत्र में कोई भी गलती ना हो, सब कुछ सही भरा गया हो। फीस की बात करें तो अगर आप सामान्य कैटेगरी से यानी कि जनरल कैटेगरी से हैं या फिर अन्य पिछड़ा वर्ग के क्रीमी लेयर हैं या अति पिछड़ा वर्ग या फिर राज्य के बाहर के अगर हैं, आपको सौ रुपए की फीस रहेगी। अगर आप राजस्थान राज्य से हैं, राजस्थान का आपके पास डोमिसाइल है, आप नॉन क्रीमी लेयर हैं, पिछड़ा वर्ग के, अति पिछड़ा वर्ग के और आर्थिक रूप से कमजोर है तो सत्तर रुपए। समस्त विशेष योग्यजन जो भी राज्य राजस्थान के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और सहरिया वर्ग के हैं उनके लिए साठ रुपए फीस रहेगी। तो अगर आप राजस्थान के जनरल कैटेगरी के लिए सौ, ओबीसी बेसिकली और ईडब्ल्यूएस के लिए आपकी सेवेंटी है और एससी एसटी और सहरिया वर्ग के लिए आपकी साठ है। लेकिन अगर आप राजस्थान के बाहर के और आप अप्लाई कर रहे हैं तो आप किसी भी कैटेगरी से हो, आपका हंड्रेड रुपए का फीस आपको देना होगा। ठीक है, ये अब इस पर जो शुल्क है ये आपका फिक्स है, एक बार जो जमा हो गया वो आपको वापस नहीं मिलेगा। पे स्केल की बात करें तो पे मैट्रिक्स आपका लेवल टेन के अनुसार होगा। तेईस हजार सात सौ रुपए आपको जो है वो मिलेगी, फीस मिलेगी, इसमें आपको सैलरी मिलेगी। और इसके संबंधित जो भी सूचना है वो आपके पास अगर कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी है आपके पास, तो आप ये लैंडलाइन नंबर जो यहाँ पर दिया हुआ है आप इस पर कॉल कर सकते हैं सुबह साढ़े नौ बजे से लेकर छह बजे तक। तो दस जनवरी से फॉर्म आप फिल करना शुरू कर सकते हैं। जैसे ही फॉर्म फिल करना शुरू होंगे आपको इस इस चैनल पर बता दिया जाएगा कि कैसे आपको फॉर्म फिल करने हैं। और इसके अलावा बाकी हमने यहाँ पर पोस्ट वाइज देख ली है, ठीक इसी तरीके से आप जो है ये जनरल एजुकेशन था डिस्ट्रिक्ट वाइज। इसी तरीके से डिस्ट्रिक्ट वाइज आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर और कंप्लीट डिटेल में बताया गया है। बाकी के लिए बैकलॉग वैकेंसी या कितना है, ये सब इन्फॉर्मेशन आपकी यहाँ पर बताई गई है, वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। डिटेल एडवर्टाइजमेंट अगर आपको देखनी है तो डिटेल एडवर्टाइजमेंट ये आप देख सकते हैं यहाँ पर। सामान्य शिक्षा के लिए जैसे 3500 और यहाँ पर आपके जो न्यूनतम उत्तीर्ण अंक है यहाँ पर आपका पूरा दिया गया है कि 60%, 55%, तो उसकी आपको कैटेगरी के वाइज आप यहाँ पर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। तो ये पीडीएफ का लिंक, ये वेबसाइट का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, आप वहां से जाकर पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक बने रहिए चैनल पर और इस वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा और डेट याद रखिएगा 10 जनवरी से आपके फॉर्म भरने स्टार्ट हो जाएंगे। Thank you so much, bye bye, take care.